नमस्कार, Lead India Publishers Association में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। पिछले पॉडकास्ट में हमने बात की थी मीडिया के सोर्स ऑफ इनकम पर और उसमें एडवर्टीजमेंट के बारे में बताया था। उसमें हमने government एड के बारे में भी बताया था। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपको एडवर्टीजमेंट लेना है, अगर आप ऑनलाइन मीडियम पर हैं, न्यूज़ पोर्टल चलाते हैं या फिर आपका खुद का न्यूज़पेपर है, तब आप खुद का Rate Card किस तरह बना सकते हैं ताकि आप अलग-अलग एडवर्टाइजर्स से विज्ञापन लेने के लिए मांग कर सकें। तो सबसे पहले तो हमें ये जानना होगा कि कोई कंपनी या कोई भी व्यक्ति हमें ऐड क्यों देता है। इसके लिए दो चीज़ें होती हैं, एक आवश्यकता होती है, एक पब्लिसिटी होती है। तो आवश्यकता और पब्लिसिटी के लिए अलग-अलग विज्ञापन क्या होते हैं, कैसे होते हैं, इसी पर विस्तार से बात करते हैं। सबसे पहले तो हम जान लेते हैं कि कंपनियां अगर कोई विज्ञापन देती हैं तो वो देती हैं अपने बिजनेस प्रमोशन के लिए। अगर उन्हें अपने बिजनेस का प्रचार प्रसार करना है तो वो अलग-अलग मीडियम्स को चुनती हैं, जिसमें मीडिया भी होता है, जैसे कि वो अखबार का सहारा ले सकते हैं अपने कंपनी के प्रोडक्ट्स के उत्पादन को उसके अंदर ऐड करने के लिए या फिर लॉन्च करने के लिए, या फिर वो टीवी का सहारा ले सकते हैं तो वो टीवी पर ऐड देते हैं। और अब तो डिजिटल मीडियम और न्यूज़ वेबसाइट्स के ऊपर भी विज्ञापन दिए जाते हैं। इसमें प्राइवेट कंपनी भी ऐड देती है और government भी ऐड देती है। अब बात आती है कि हम अखबार की बात कर रहे हैं तो इसमें हम स्पेस की बात करेंगे कि एक कंपनी का विज्ञापन या किसी एक व्यक्ति का विज्ञापन कितनी जगह घेरेगा, उसके अकॉर्डिंग हम अपना Rate Card तैयार करेंगे। अखबार में जो ऐड आते हैं वो साइज़ के आधार पर हम देखते हैं तो एक तो होता है क्लासिफाइड ऐड और एक होता है फुल साइज़ या फिर हाफ साइज़ या फिर क्वार्टर साइज़ के अंदर। ये जो साइज़ होते हैं ये अलग-अलग होते हैं, आप उसके लिए अलग-अलग रेट डिसाइड कर सकते हैं। तो पहले हम क्लासिफाइड ऐड जान लेते हैं ये क्या होते हैं। हमने आपको शुरू में बताया था कि ऐड दो तरीके के होते हैं, एक प्रमोशन और एक ज़रूरत। जैसे इसके अंदर शोक संदेश हो सकते हैं या फिर कोई ज्योतिष अपने ऐड दे सकते हैं या फिर विवाह संबंधी विज्ञापन दिए जा सकते हैं या फिर कोई अगर मकान बिक रहा है, कोई कंपनी बिक रही है तो उससे खरीद संबंधी बिक्री के एडवर्टीजमेंट हो सकते हैं। ये जो ऐड होते हैं वो क्लासिफाइड ऐड कहलाते हैं और बेसिकली ये आवश्यकता पर निर्भर होते हैं। इसमें नौकरी से जुड़े विज्ञापन भी आप न्यूज़पेपर्स में देख सकते हैं। क्लासिफाइड ऐड में बहुत ज़्यादा तामझाम नहीं होता, साज सज्जा नहीं होती, ये कम खर्च में विज्ञापनदाता को मिल जाते हैं। यानी कि किसी को अगर ऐसा ऐड देना है, क्लासिफाइड ऐड देना है, तो वो कम कीमत में भी दे सकता है। और जो दूसरे ऐड हमने बताए वो क्रिएटिव या डिज़ाइनिंग ऐड होते हैं, तो वो बड़े एडवर्टीजमेंट होते हैं। जैसे भारत सरकार बहुत बड़े-बड़े ऐड देती है, जैसे फुल पेज का विज्ञापन दे दिया, पोलियो संबंधी कोई प्रमोशन होता था कि टीकाकरण का जो अभियान चलता था उसके बारे में जानकारी, या फिर विभिन्न जो सरकारी योजनाएं होती हैं उसकी जो जानकारी अखबारों के थ्रू दी जाती है, वो फुल पेज, हाफ पेज या क्वार्टर पेज के अंदर दी जाती है। उसके लिए government अलग से पैसा प्रोवाइड करती है। तो एडवर्टीजमेंट पाने के लिए मीडिया हाउस government को भी अपना Rate Card देते हैं और प्राइवेट कंपनी को भी Rate Card देते हैं, या फिर क्लासिफाइड एड के लिए भी जो पर्सनली लोग ऐड देना चाहते हैं उनको एक अलग से Rate Card दिया जाता है। तो अब हम बात करते हैं कि ये Rate Card आखिर बनता कैसे है। अगर हम बात government एड की करें तो government किस तरीके से पैसा देती है, उसके लिए एक उन्होंने स्पेसिफिक एरिया बताया हुआ है। हम बात न्यूज़पेपर की कर रहे हैं तब अगर मान लीजिए 150 स्क्वायर सेंटीमीटर का स्पेस का कोई विज्ञापन है तो उसके लिए government पाँच हज़ार रुपये प्रोवाइड करती है। अगर 150 स्क्वायर सेंटीमीटर से लेकर 350 स्क्वायर सेंटीमीटर के बीच का कोई एडवर्टीजमेंट है तो फिर उसको 15,000 का रेट उसको प्रोवाइड किया जाता है। तो ये आप स्पेस को नाप कर अपने Rate Card में मेंशन करेंगे। ऐसे ही government 350 स्क्वायर सेंटीमीटर से ऊपर का जो ऐड होता है उसके लिए बीस हजार रुपये प्रोवाइड करती है। यहाँ पर मैं आपको स्पष्ट कर दूं कि अगर आपको government का एडवर्टीजमेंट लेना है तो government ने अपनी एड पॉलिसी 2020 के अंतर्गत न्यूज़पेपर के लिए वो प्रिंट एरिया बताया है कि अगर आप government के ऐड लेना चाहते हैं तो अगर आपका अखबार डेली है तो उसका जो प्रिंट एरिया है वो 7600 स्क्वायर सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। और अगर आपका वीकली न्यूज़पेपर है या फिर फोर्टनाइटली है तो इसका प्रिंट एरिया 3500 स्क्वायर सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। और अगर आप कोई मंथली मैगजीन चला रहे हैं तो उसका प्रिंट एरिया 4800 स्क्वायर सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। यानी कि आपका प्रिंट एरिया इतना होना ही चाहिए, तब आप government के लिए एडवर्टीजमेंट के लिए इम्पैनलमेंट के लिए आवेदन कर सकेंगे, अदरवाइज नहीं। अब हम बात कर लेते हैं कि government एड से हटकर अगर आपको प्राइवेट एड लेने हैं तो आप किस तरीके से अपना Rate Card बना सकते हैं। अगर आप क्लासिफाइड एड के लिए बना रहे हैं तो आप बता सकते हैं कि 500 से लेकर 1500 तक आप इसमें क्लासिफाइड एड के लिए लोगों से चार्ज करते हैं। अगर कोई आपको शोक संदेश देना चाहे, शादी ब्याह का एडवर्टीजमेंट देना चाहे या खरीद बिक्री का ऐड देना चाहे तो क्लासिफाइड के अंदर 500 से लेके आप 1500 रुपये तक चार्ज कर सकते हैं। अगर हम बड़े अखबारों की बात करें, ये तो हम लघु अखबार की बात कर रहे थे, तो यही Rate Card आपका 1500 से लेके 3000 तक का हो सकता है, क्योंकि ये अलग-अलग अखबार के सर्कुलेशन के ऊपर डिपेंड करेगा। तो आप अपना Rate Card बनाएंगे कैसे? सबसे पहले आप अपनी कंपनी का नाम लिखेंगे, फिर उसके ऊपर आप उसका लोगो लगाएंगे और उसका पूरा पता लिखेंगे और उसके ऊपर आप लिखेंगे आर ओ यानी कि रिलीज ऑर्डर। रिलीज ऑर्डर आप लिख देंगे, उसके बाद वो समझ जाएंगे कि ये आपका विज्ञापन का Rate Card है। उसके बाद आप उसके अंदर, जैसे कि हमने पहले बताया कि स्क्वायर सेंटीमीटर्स करके आप बता सकते हैं कि इतने स्क्वायर सेंटीमीटर का ऐड इतने रुपए का है।
या फिर आप एक स्पेसिफिक ही बता सकते हैं कि आपका क्लासिफाइड इतने से इतने तक का है, इतने शब्दों का, उसको आप इंटू करके मल्टीप्लाई करके उसका रेट मेंशन कर दीजिए कि अगर कोई आपको कितना ऐड देना चाहता है उसके अकॉर्डिंग आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं। या फिर अगर आप बता सकते हैं कि आपका हाफ पेज दस हज़ार रुपये का है अगर ब्लैक एंड वाइट है, या फिर अगर वो कलर में है तो पचास हज़ार रुपये हाफ पेज का आपका एडवर्टीज़मेंट आप लगाएंगे। इस तरीके से आप अलग-अलग मेंशन कर दीजिएगा। अब हम बात कर लेते हैं कि अगर आपकी न्यूज़ वेबसाइट है या फिर आपका डिजिटल प्लेटफॉर्म है या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की हम बात इसीलिए नहीं करेंगे क्योंकि वो सैटेलाइट चैनल है, उनके पास ऑलरेडी एक बड़ी टीम होती है जो इस काम के लिए लगी रहती है, वो करेगी। लेकिन जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है या न्यूज़ वेबसाइट है उनके लिए भी Rate Card मिनिमम ऐसा ही होगा जैसे मैंने अखबार के लिए बताया है। नाम लिखेंगे अपनी कंपनी का, लोगो लगाएंगे, एड्रेस लगाएंगे, उसके बाद में आप अगर वेबसाइट है तो स्पेस मेंशन कर देंगे कि आपका इतना स्पेस इतने रुपए का है, अगर आप इतने शब्दों का या इतने स्पेस का ऐड देना चाहते हैं तो इतने रुपए आपको चार्ज पड़ेंगे। इसी तरीके से अगर आपका न्यूज़ चैनल है तो आप वहाँ पर टाइम की वैल्यू करेंगे। अब यहाँ पर स्पेस नहीं, डिजिटल मीडिया में या फिर ऑनलाइन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अंदर टाइम की वैल्यू होती है, तो आप बताएंगे कि 30 सेकंड का ऐड आप कितने रुपए में चार्ज करेंगे। इस तरीके से आप अपने Rate Card में ये प्रॉपरली मेंशन कर सकते हैं। Rate Card आप बनाकर अपने एडवर्टाइजर को दे सकते हैं। तो इस वीडियो में आपने जाना कि एक अखबार के लिए आप कैसे स्क्वायर सेंटीमीटर्स में रेट चार्ज करते हैं और आपका विज्ञापनदाता आपको रेट प्रोवाइड करता है। अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे आपके एडवर्टाइज़र कौन हो सकते हैं या फिर आप एडवर्टोरियल कैसे ले सकते हैं, एडवर्टोरियल आखिर होता क्या है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर कोई कंफ्यूजन हो तो आप हमें हमारे हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके पूछ सकते हैं या फिर आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संदेश छोड़ सकते हैं या फिर हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं।